हाय गाइस, व्हाट्सअप, क्या हालचाल। मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं CA Knowledge Portal. ये वीडियो मैं बना रहा हूँ CA Foundation Students के लिए जो मई 2021 में अपना अटेम्प्ट देने वाले हैं। एक छोटी सी अपडेट लाया हूँ यहाँ पर कौन से सब्जेक्ट से regarding, business economics and BCK subject से रिगार्डिंग। BCK में आप सबको पता है जो हमारा चैप्टर नंबर 3 है, that is business organisations वाला चैप्टर, जहां पे काफी सारी बिजनेस एंटिटीज, अलग-अलग कंपनीज के बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है जो हमारे एग्जाम में पूछी जाती है हमसे। मैंने हमेशा अपनी, अ, वीडियोस में और जिन्होंने हमसे क्लासेस ली हैं क्लासेस में बताई है कि इस, अ, चैप्टर की वेटेज टिपिकली 3 से 4 मार्क्स होती है। कुछ अटेम्प्ट ऐसे होते हैं जहां पर थोड़े कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट हाँ आप 4 मार्क्स की या कुछ अगर बाय चांस ऐसा हुआ तो 5 मार्क्स की वेटेज इसमें से ले सकते हैं। अब हर 5-6 महीने बाद आईसीएआई जब भी अपनी नया स्टडी मटेरियल रिलीज करता है, वैसे अब तो ऑफ लेट उसने साल में एक ही बार रिलीज करना शुरू कर दिया है, तो जब भी आईसीएआई अपना नया Foundation का मटेरियल लॉन्च करता है उसके अंदर ये जो BCK का चैप्टर नंबर 3 है इसके अंदर कुछ अमेंडमेंट्स आ जाती हैं। अमेंडमेंट्स इसलिए आ जाती हैं क्योंकि कंपनीज से रिलेटेड काफी सारे जो ऑफिशियल्स हैं उनके सीएफओ या डायरेक्टर या चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर, जो भी डेटा हमें दे रखा है वो कुछ कंपनीज के केस में चेंज हो जाता है। साथ साथ हर कंपनी से रिलेटेड कुछ ना कुछ न्यूज़ दे रखी होती है कि उन्होंने उनको कौन, कौन सी रैंकिंग मिली एज पर फॉर्ब्स या उनको कौन सा अवार्ड मिला। ये भी अगर कोई टिपिकली नई इंफॉर्मेशन आती है आईसीएआई उसे इनकॉर्पोरेट कर देता है। तो यहां पर जो अमेंडमेंट आई है उसका मेन कारण क्या है कि आईसीएआई ने जो अपना नवंबर के अंदर, अक्टूबर नवंबर 2020 के अंदर अपना स्टडी मटेरियल लॉन्च किया था which is applicable for May 21 as well as November 21 examination, उसके अंदर थोड़ी बहुत चेंजेस लाए गए हैं। अब ये चेंजेस वाला जो डॉक्यूमेंट है, जो भी स्टूडेंट्स हमारे यहाँ से पढ़ रहे हैं, क्योंकि हमने पूरे जो, अ, इंफॉर्मेशन थी उसको अपना टेबुलर फॉर्म में दे रखा है, तो जिन्होंने भी हमसे क्लासेस ली हैं या जो भी हमसे हमारी इस बुक से पढ़ रहे हैं उनके लिए मैंने क्या किया है, जो भी चेंजेस आए हैं नई एडिशन ऑफ आईसीएआई बुक में उनको हाईलाइट कर दिया है इन रेड। अलग-अलग चेंजेस जो भी नई इंफॉर्मेशन है रेड में हाईलाइट कर दिया ताकि आप देख सकें कि क्या नई इंफॉर्मेशन हाईलाइट की है, एंड अगेन नई इंफॉर्मेशन आई है तो हो सकता है इसके ऊपर एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा जा सके। ब्रीफली बता देता हूं चेंजेस क्या हैं। कुछ तो नई नई रैंकिंग्स ऐड करी हैं। अब टिपिकली रैंकिंग, वैसे भी ना याद करना हमारे लिए पॉसिबल नहीं होती, तो most of the extra information that you will see is mostly with regard to इस कंपनी को ये नया अवार्ड मिल गया या इसकी रैंकिंग पहले 750 थी अब 730 हो गई है। तो टिपिकली ये डेटा याद तो होता नहीं है, बट हाँ मैंने आपको दे दिया ताकि अगर आप इस डेटा को याद करने की कोशिश कर रहे हैं तो आप लेटेस्ट डेटा जो हमारे एग्जाम के लिए एप्लीकेबल हो रहा है उसे पढ़ें। साथ साथ कुछ कंपनी के केस में जैसे आप देखेंगे ये एयरटेल का एग्जांपल है, यहां पर एक आधे किसी ऑफिसर का नाम चेंज हो गया, जैसे कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर पहले कोई और पर्सन था अब कोई और पर्सन हो गया, तो ये थोड़ा बहुत आपको चेंजेस मिलेंगे। जो मेजर चेंज इस बार आया है वो ये आया है कि यहां पर इन्होंने 3 नई कंपनीज को इनकॉर्पोरेट किया है।
हमारी यहाँ पर तीन नई कंपनीज को इनकॉर्पोरेट किया। और एक बार मैं आपको बता दूं कौन कौन सी हैं। सबसे पहले इसने वो दो पॉपुलर कंपनीज को इंक्लूड किया है जिससे हम आज की डेट में बहुत ज़्यादा डील करते हैं। पहली कंपनी है अमेजन और दूसरी है फ्लिपकार्ट। तो ये दो नई कंपनीज इस बार ऐड हुई हैं, पिछले एडिशन ऑफ द बुक में नहीं थी। और तीसरी कंपनी जो ऐड हुई है वो है गोल्डमैन सैक्स। तो तीन नई कंपनी को ऐड किया। इसका डेटा ऑब्वियसली पूरा रेड कर रखा है मैंने, क्योंकि ये पूरा नया डेटा दे रखा है, तो ये एक चेंजेस आपको मिलेंगे। साथ साथ जो एमसीक्यू क्वेश्चन इसके अंदर दे रखे हैं वहां पर कुछ नए एमसीक्यू क्वेश्चन भी डाले हैं। पहले इस चैप्टर के अंदर अप्रॉक्सीमेटली 37 एमसीक्यू क्वेश्चन थे, अब इन्होंने लगभग 10-11 एमसीक्यू और डाले हैं। कितने? एग्जैक्टली 11 क्वेश्चन नए डाले हैं। तो ये सारे चेंजेस जो अभी हुए हैं मैंने इस डॉक्यूमेंट के अंदर रेड में हाईलाइट कर दिए हैं। सर ये डॉक्यूमेंट कहाँ मिलेगा? जिन स्टूडेंट से हमसे क्लासेस लिए हैं उनके व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दिया गया होगा, जिनकी गूगल ड्राइव है उनको गूगल ड्राइव लिंक पे भी दे दूंगा मैं। और साथ साथ जो हमारे स्टूडेंट नहीं भी हैं बट इस डॉक्यूमेंट से इसको पढ़ना चाहते हैं तो ये डॉक्यूमेंट मैंने अपने telegram Channel के अंदर शेयर कर दिया है। telegram Channel का नाम क्या है हमारा? telegram Channel का नाम है CA Foundation Knowledge Portal। अभी तक आपने उसे ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पे ये pdf फॉर्म में मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। इस telegram Channel का लिंक नीचे भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां से आप, आप इसे ले सकते हैं। साथ साथ और भी अब मई 2021 जैसे अभी रिसेंटली जनवरी का अभी जो भी रिजल्ट है थोड़े दिन में आने वाला है, उसके बाद हम मई 21 के लिए और भी रिवीजन वीडियोस, टेस्ट वगैरह कंडक्ट करेंगे। तो बहुत सारा कुछ Foundation स्टूडेंट्स के लिए आगे आने वाले दिनों में आने वाला है। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe and we will be coming with more videos in the coming days. Thank you so much for watching this video. This was Sanchit Grover with you.